नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि भाई हम लोग गूगल अकाउंट का या फिर कीजिए जीमेल अकाउंट का पासवर्ड कैसे रीसेट कर सकते हैं। अगर आप लोग दोस्तों पासवर्ड भूल गए हैं, आपको याद नहीं है पासवर्ड, आपको चेंज करना है, रीसेट करना है, तो इसका इजी न्यू लेटेस्ट तरीका दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। जी हाँ, जो तरीका मैं आपको बताऊंगा वो बिल्कुल लेटेस्ट न्यू तरीका है दोस्तों। इससे आप लोग ईजी तरीके से पासवर्ड को रीसेट या फिर कीजिए चेंज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, फॉरगॉट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग गूगल के किसी भी एप्लीकेशन में जा सकते हैं, जैसे कि YouTube, Play Store, Gmail, Google app, Chrome, किसी भी दोस्तों गूगल के ऐप में आप लोग जा सकते हैं। फिलहाल हम लोग दोस्तों जाएंगे जीमेल में और उसके बाद में क्लिक करेंगे टॉप राइट कॉर्नर में दिए गए लोगो पे। फिर हम क्लिक करेंगे मैनेज your Google account पे। उसके बाद में हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखिए दोस्तों, आप लोगों को इसी जीमेल अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना है तो आप लोग इसी को रहने देंगे। अगर आप लोगों को दूसरे का करना है तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और दूसरे गूगल अकाउंट को आप लोग फिर चूज़ करेंगे जिसका आपको पासवर्ड चेंज या फिर कीजिए रीसेट करना है। फिर दोस्तों हम लोगों को यहाँ पर सिक्योरिटी ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, स्क्रॉल कर सकते हैं आप थोड़ा, आपको सिक्योरिटी ऑप्शन मिल जाएगा तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पासवर्ड ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा दोस्तों। अभी देखो हम लोगों को यहाँ पर फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करना है। अगर दोस्तों आपको पासवर्ड याद है कि भाई पहला आपका कौन सा पासवर्ड है तो फिर आप लोग दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड डाल सकते हैं। ओके, पुराना अपना पासवर्ड डालिए और नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, आप लोग दोस्तों नया पासवर्ड बना पाएंगे। लेकिन आपको पासवर्ड याद ही नहीं है तो आप लोग क्या करेंगे, फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमें दिखाया जा रहा है यूज़ your fingerprint, face और स्क्रीन लॉक, यानी कि स्क्रीन लॉक को ओपन करके आप लोग पासवर्ड चेंज कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो। और अगर आपको दूसरे तरीके से करना है दोस्तों तो एक दो तरीके आपको दूसरे भी यहाँ पर मिल जाएंगे। ट्राई अनदर वे पर क्लिक करके आप लोग दोस्तों दूसरे तरीके भी देख सकते हैं पासवर्ड चेंज करने के लिए। लेकिन फिलहाल दोस्तों ये स्क्रीन लॉक वाला जो तरीका है वो काफ़ी आसान है। तो फिर हम क्या करेंगे, बस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों हम लोगों को स्क्रीन लॉक को ओपन कर लेना है, ठीक है, बस वेरीफाई कर लेना है। फिर हमें नेक्स्ट पेज मिल जाएगा दोस्तों, जहाँ से हम लोग पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोगों को अपना नया पासवर्ड डालना है जो भी हम सेट करना चाहते हैं, और वही पासवर्ड नीचे कंफर्म करने के लिए डाल देना है। अभी देखो दोस्तों स्क्रीन लॉक ओपन करने का जो पेज है तो उसको मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती ही नहीं है दोस्तों, तो वो दिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पर ब्लैक वहाँ पर दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्ड होती है, तो वो स्क्रीन मैंने आपको नहीं दिखाई है। तो अभी आप लोग दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड सेट कीजिए अपना, ठीक है। यहाँ पर जैसे बताया जाता है भाई आठ कैरेक्टर का आपको पासवर्ड सेट करना है, तो उसी तरीके से आप लोग सेट कर दीजिए दोस्तों। यहाँ पर डाल दीजिए, यहाँ नीचे कंफर्म करने के लिए दोबारा डालिए, फिर चेंज पासवर्ड पे क्लिक कीजिए। देख सकते हो मैंने यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड डाल दिया है दोनों जगह पर। उसके बाद में चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, उसके बाद दोबारा एक बार चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे दोस्तों। और जैसे ही दोस्तों आपका पासवर्ड चेंज हो जाता है तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि भाई पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली, यानी कि चेंज्ड सक्सेसफुली। तो इस तरीके से दोस्तों हमने अपने पासवर्ड को रीसेट कर लिया है। हमें दोस्तों पासवर्ड याद नहीं था तो हमने दोस्तों पासवर्ड को यहाँ पर रीसेट कर दिया है, चेंज कर दिया है दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोग दोस्तों कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके फ़ोन में दोस्तों गूगल अकाउंट को लॉगिन होना ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। अगर लॉग आउट कर दिया आपने तो फिर आप लोग बिना पासवर्ड डाले लॉगिन कर ही नहीं सकते दोस्तों, इसका कोई तरीका है ही नहीं। अगर आपने दोस्तों पासवर्ड क्रोम वगैरह में सेव कर रखा है तो कुछ हो सकता है, तो फिर आप लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पासवर्ड सेव अगर कर नहीं रखा तो फिर कुछ हो नहीं सकता दोस्तों, अगर आपने लॉग आउट कर दिया है तो। और लॉगिन है दोस्तों आप लोग और password reset करना चाहते हो बिल्कुल ईजिली दोस्तों कर सकते हैं, जो कि दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। आपका और भी कोई सवाल है फिर सुझाव हो दोस्तों तो Comment करके बता दो। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलेंगे हम दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.